ओम शांति।
सबने चेकिंग करनी है, जो भगवान ने चेकिंग करने के लिए कहा है। देखें कहाँ अटके कहाँ फंसे। शरीर छी छी, दुनिया छी छी और बुद्धि इसी में लगी, जबकि सब स्पष्ट है पर स्पष्ट नहीं है शायद। करना यहाँ है, सोचते हैं कल करेंगे और कल आता नहीं है, इतने में काल आ जाता है। और जब काल आता है वो पूछता नहीं है कि तुमने क्या कर लिया क्या नहीं किया, वो तो ले जाता है। फिर पार्ट कंप्लीट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, जितना लिखा होता उतना हो जाता है, बस इसी के आधार पर निर्धारित हो जाता है। जैसा जिसका पुरुषार्थ वैसा वो मिल जाता है। इसमें भगवान क्या करे? अब भगवान समझा सकता है, सिखा सकता है, करना ना करना सब बच्चों के हाथ में है। कहेंगे हम आज्ञाकारी बनना चाहते हैं, फरमान बरदार बनना चाहते हैं, पर कहना मानना नहीं चाहते, तो कैसे बनेंगे आज्ञाकारी फरमान बरदार? अब कहना मानना नहीं चाहते, क्योंकि कहना फिर कहेंगे हम करना चाहते पर होता नहीं है। क्यों? क्योंकि पहले से ही अपने पास एक्सक्यूजेज हैं, तो वो एक्सक्यूजेज कहाँ आपको फरमान पालन करने देते हैं। नहीं तो दृढ़ता जिसने धारण कर ली कि मुझे ये करना ही है, तो उसके लिए Baba उसको मदद करते हैं। और जिसको नहीं करना होता है उसके पास बहुत सारे कारण होते हैं, और जिसके पास इतने सारे कारण हैं तो वो कहाँ भगवान की सुनेगा, कहाँ वो वैसा बनेगा जो उसे बनना चाहिए। पर मत, पर दर्शन, पर चिंतन, पर पर पर, और इसी ने हमारे पर काट दिए। कितना आसान है, देखो सुनना कितना आसान है, और जब करने की बारी आती है तो हम एक Baba की नहीं सुनते हैं, बाकी सब की सुनते हैं, क्योंकि सब हमारी तरह होते हैं ना, तो वो हमारे को कंफर्ट जोन से बाहर नहीं लाते हैं। जो हमने अपनी धारणाएं बनाई होती हैं उसी में ही हम रहना चाहते हैं। ये धारणाएं भगवान की दी हुई नहीं है, मनुष्य आत्मा रावण की दी हुई है, और हम उसी में ही खुश रहते हैं, उसी के झूले झूलते रहते हैं।